हेलो फ्रेंड्स, मैं Vinay Nirbheek. फ्रेंड्स, आपका एक बार फिर से हमारे चैनल पर स्वागत है। फ्रेंड्स, जैसा कि आप लोग जान रहे हैं कि अभी 27 सितंबर को BPSC 66th prelims हुआ है, जिसमें क्या हुआ है, कुछ खबर आई है 66th prelims में कि एक सेंटर पे पेपर पूरा क्या हुआ है, लीक हो गया। यानी कि एग्ज़ाम होने से पहले ही पेपर व्हाट्सएप वगैरह बट गए थे, ऐसे भी स्क्रीनशॉट्स वगैरह वायरल हो रहे थे और वहाँ पे सील भी ओपन था, औरंगाबाद का एक सेंटर था, ठीक है। तो उसके बाद आप लोग लगातार परेशान हैं कि पेपर कैंसिल होगा कि नहीं होगा, कैंसिल होगा कि नहीं होगा, आप लोग के मन में यही सवाल है, ठीक है। और आप लोग न्यूज़पेपर्स वगैरह भी देख रहे होंगे, न्यूज़पेपर में न्यूज़ में ये आया था कि उस पर जांच किया जाएगा, अगर मामला सही पाया जाता है तो उस सेंटर का एग्ज़ाम दोबारा कराया जाएगा, लेकिन पूरे प्रदेश का कैंसिल कराने का कहीं बात नहीं किया गया उसमें। फिर भी आप लोग लगातार उम्मीद बनाए हुए हैं कि पेपर कैंसिल होगा। कुछ लोग कोर्ट तक जाने की बात कर रहे हैं कि हमारे पास प्रूफ है, हम कोर्ट जाएंगे इसके लिए और पेपर कैंसिल करा के रहेंगे। तो ऐसी बहुत सारी चर्चाएं चल रही हैं फ्रेंड्स कि पेपर कैंसिल हो जाएगा, हो जाएगा। लेकिन फ्रेंड्स, मैं आपको एक बात बता दूं, आपको बिहार का इतिहास मालूम होगा। अभी पिछले साल यूपीएसआई वैकेंसी का जो पेपर लीक हुआ था, उसके लिए युवाओं ने कितना डंडा खाया, कितना प्रोटेस्ट किया, पर पेपर कैंसिल नहीं हुआ, उसी पे मेंस भी करा दिया गया, आपको मालूम होगा, ठीक है फ्रेंड्स। और ये तो इसी उससे बड़ा आयोग है, बीपीएससी है, जो क्या करता है, जो सिविल सर्वेंट्स को रिक्रूट करता है। तो फ्रेंड्स, आप सोचिए ये कैसे पेपर कैंसिल कर देगा। मुझे तो ये भी उम्मीद नहीं है कि एक सेंटर का भी पेपर कैंसिल करेगा, क्योंकि इससे भी क्या होगा, इससे थोड़ा सा क्या होगा ना, उसका मतलब थोड़ा सा लेवल डाउन हो जाएगा कि मतलब बीपीएससी से पेपर लीक हो जा रहा है, बीपीएससी को पेपर कैंसिल करना पड़ रहा है। तो फ्रेंड्स, मुझे नहीं लगता कि वहाँ का भी पेपर मतलब कैंसिल होने वाला किसी एक सेंटर का भी, अगर एग्ज़ाम वहाँ पे हो गया तो उसी को कंसीडर कर लिया जाएगा। सुनने में ये भी आया था कि वहाँ एग्ज़ाम कोई हुआ ही नहीं, कैंडिडेट्स ने उसका बहिष्कार कर दिया और एग्ज़ाम दिया ही नहीं। तो अगर ऐसा है तब तो एग्ज़ाम उन्हें उनकी करानी मजबूरी है, लेकिन अगर एग्ज़ाम हो गया वहाँ पे तो फिर फ्रेंड्स क्या है कि फिर एग्ज़ाम शायद ना हो दोबारा, क्योंकि बीपीएससी ने अपना काम कर लिया, एग्ज़ाम करा लिया, ठीक है फ्रेंड्स। तो कैंसिल होने के कोई चांसेस नहीं दिख रहे हैं। आप लोग कितना भी प्रयास कर ले, बीपीएससी बीपीएससी है, आप लोग प्रयास करते रह जाएंगे, बट एग्ज़ाम कैंसिल होने वाला नहीं है, ठीक है फ्रेंड्स। मैं आपसे यही कहूँगा, एग्ज़ाम कैंसिल नहीं होगा। जिनके अच्छे स्कोर बन रहे हैं वो मेंस पे फोकस करें, जिनके अच्छे नहीं बन रहे, जिनको लगता है प्रीलिम्स क्लियर नहीं हो पाएगा, वो सिक्सटी सेवन्थ नोटिफिकेशन का इंतज़ार करें और उसका प्रिपरेशन करें, ठीक है। तो पहले हम बात करते हैं सिक्सटी सेवन नोटिफिकेशन के बारे में, कब आएगा, उसका एग्ज़ाम कब होगा। फिर हम इसका कट ऑफ के बारे में बात करेंगे। सिक्सटी सिक्स जो भी बीता हुआ है इसका हम कट ऑफ बताएंगे, कितना कट ऑफ जा सकता है, मीन्स एक्सपेक्टेड कट ऑफ क्या हो सकता है। बहुत से लोगों ने कट ऑफ वगैरह बताया, फिर मैं भी अपनी तरफ से कुछ बताना चाहता हूँ ताकि आप लोगों को एक अंदाज़ा लग सके कि आप सेफ जोन में हैं या नहीं हैं, ठीक है। पहले मैं उनसे कहना चाहता हूँ जो खुद मान चुके हैं जिनका सिक्सटी सिक्स प्रीलिम्स नहीं होने वाला है, तो उनके लिए सिक्सटी सेवन्थ का इंतजार है, ठीक है। तो पहले हम सिक्सटी सेवन देख लेते हैं क्या होने वाला है।
तो देखिए फ्रेंड्स, मैं ज़्यादा नहीं देखूंगा, कैलेंडर आ चुका है, बाईस दिसंबर को ही आया था। इसमें देखिए फ्रेंड्स क्या लिखा हुआ है, लास्ट वाला जो है एटीन नंबर पे, सिक्सटी सेवन मतलब सड़सठवीं संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा, विज्ञापन प्रकाशन कब है? जुलाई 2021, प्रारंभिक परीक्षा अक्टूबर 2021, मुख्य परीक्षा जनवरी 2022, साक्षात्कार मई 2022। यानी इसका नोटिफिकेशन जो है, विज्ञापन जो है आपको जुलाई 2021 में देखने को मिल जाएगा और प्रारंभिक परीक्षा इसका जो है अक्टूबर में किसी भी संडे को कराया जा सकता है। फिर ये बोल रहे हैं मुख्य परीक्षा जनवरी 2022 में कराने के लिए, यानी लोग दिसंबर तक प्रीलिम्स का रिजल्ट दे देंगे। यानी कि आप देख रहे हैं फ्रेंड्स, प्रीलिम्स के बाद मेंस का ज़्यादा टाइम नहीं मिला, जैसे बीपीएससी करता ही है अगर अपने शेड्यूल पे काम करा दे तो। जैसे इस बार भी हो रहा है कि इस बार क्या बोला जा रहा है कि रिजल्ट फरवरी में देने की बात की जा रही है और मार्च में मेंस कराने की बात की जा रही है, ठीक है। तो फ्रेंड्स आप सोच सकते हैं बहुत कम टाइम बचेगा अगर ऐसा होता है तो, ठीक है। अदरवाइज़ क्या है, मैक्सिमम क्या होता है बीपीएससी के पेपर तो पोस्टपोन ही हो जाता है। जैसे देख लीजिए सिक्सटी सिक्स वाला जो है प्रारंभिक परीक्षा दिखा रहा है सत्ताईस दिसंबर जो हो चुका है, और फिर मेंस परीक्षा लिखित परीक्षा जो मार्च दो हज़ार इक्कीस दिखा रहा है, साक्षात्कार अगस्त <coughs> दो हज़ार इक्कीस दिखा रहा है। यानी कि मतलब देखा जाए तो मेंस और प्रीलिम्स में तीन महीने का केवल गैप यहाँ पर भी है, और साक्षात्कार में क्या हो रहा है पाँच महीने का गैप हो जा रहा है। तो सिक्सटी सेवन वाले में कितने का गैप हो रहा है, यहाँ पे क्या हो रहा है कि मेंस और प्रीलिम्स यहाँ भी केवल तीन महीने का गैप है और साक्षात्कार में क्या है चार महीने का गैप हो रहा है। यानी कि यहाँ पे ये लगता है कि मई लास्ट में साक्षात्कार कराएंगे और जो मुख्य परीक्षा है ये जनवरी के स्टार्टिंग में ही करा सकते हैं। और यहाँ पे पाँच महीना इसलिए लग रहा है क्योंकि लिखित परीक्षा मार्च लास्ट में जाएगा और साक्षात्कार जो है अगस्त के स्टार्टिंग में कराएंगे, यानी कि लगभग साढ़े चार महीने का गैप यहाँ पे ले साक्षात्कार में। और ये लोग रिटन एग्जाम में क्या कर रहे हैं, यानी प्रीलिम्स और मेंस में लगभग तीन महीने का ये गैप ले रहे हैं। तो फ्रेंड्स आप सोचिए आपको समय नहीं बचेगा, अगर आप सोचते रह जाएंगे मैं एग्ज़ाम क्वालिफाई करूंगा या नहीं करूंगा तो फिर आप बहुत बुरी तरीके से फंस जाएंगे, ना इधर के रहेंगे ना उधर के रहेंगे। इसलिए फ्रेंड्स मैं आपसे कहूँगा कि आप प्रिपरेशन अपना स्टार्ट करते हैं। और भी बहुत सारी वैकेंसी इधर आने वाली हैं, देख रहे हैं बहुत सारे नोटिफिकेशन है जिनका एग्जाम होने वाला है। अगर आप इनके लिए एलिजिबल हैं तो इनके लिए भी आप प्रिपरेशन कर सकते हैं एग्जाम के लिए, ठीक है। अदरवाइज़ नहीं है, अगर स्पेसिफाइड क्वालिफिकेशन यहाँ पे स्पेसिफाइड क्वालिफिकेशन स्पेसिफिक है तो फिर क्या होगा, आप उसके लिए एलिजिबल नहीं होंगे। तो फ्रेंड्स आपको क्या करना होगा, आपको केवल अब बीपीएससी से सिक्सटी सेवन्थ जो आने वाला है उस पर फोकस करना होगा, ठीक है। तो ये रहा सिक्सटी सेवन्थ की बात, जिन्हें लगता है कि मेरा सिक्सटी सिक्स नहीं हो पाएगा। अब मान लीजिए सिक्सटी सेवन जिनका उम्मीद बना हुआ जो कट ऑफ के बारे में जानना चाहते हैं, तो फ्रेंड्स मैं इस बार बता दूँ वैकेंसी तो अधिक है फ्रेंड्स <coughs> बट क्या है फ्रेंड्स इस बार कैंडिडेट्स भी क्या है ना थोड़े से प्रिपेयर्ड हो के गए हैं, क्योंकि सर बहुत टाइम मिल गया एग्ज़ाम में। एग्ज़ाम देख रहे हैं आप सत्ताईस दिसंबर को हुआ है। और फ्रेंड्स अगर आप लोग लेवल की बात करें, बहुत से लोग कह रहे हैं लेवल हाई हो गया, बट लेवल हाई नहीं हुआ फ्रेंड्स, बस थोड़ा सा करंट क्वेश्चन थोड़ा सा डेटा बेस्ड कर दिए गए हैं, अदरवाइज ज़्यादा इस पर इफेक्ट नहीं पड़ा है। यानी कि अगर वैकेंसी बढ़ी है तो फिर कंपटीशन भी बढ़ा है, ठीक है, ऐसा नहीं है कि कंपटीशन नहीं बढ़ा है। इसलिए इसका कट ऑफ जो है फ्रेंड्स, अगर मैं बात करूँ यूआर के लिए अनरिजर्व के लिए, तो 95 टू 100 क्वेश्चन के बीच अगर आपके बन रहे हैं तो आप सेफ जोन में माने जाएंगे। यानी 95 प्लस है तो मान के चलिए आपका प्रीलिम्स हो ही जाएगा, आपको मेंस का प्रिपरेशन ज़रूर करना चाहिए, ज़रूर करना चाहिए, ठीक है। और अगर 93, 94 ही बन रहे हैं तो भी आप मेंस के बारे में सोच सकते हैं, लेकिन अगर उसके नीचे है तो फिर आप मेंस का प्रिपरेशन ना करके खुद मान करके कि आपका प्रीलिम्स नहीं क्लियर हो पाएगा, आप सिक्सटी सेवन्थ के पीछे पड़ जाएँ। अदरवाइज़ क्या होगा ना, तो आप इधर के रहेंगे ना फिर उधर के, और फिर बीच में आप पछताएंगे, कुछ नहीं होने वाला। उसके बाद आप देख रहे हैं सिक्सटी सेवन बहुत नज़दीक आ गया है, अक्टूबर में इसका डेट दिया जाएगा, जुलाई में नोटिफिकेशन आ जाएगा, तो बहुत कम टाइम बचा है। फिर आपका मेंस के लिए भी कल तीन महीने बचेगा जो जनवरी में हो जाएगा। तो फ्रेंड्स मैं आपसे यही कहूँगा, अगर आपका नाइन्टी थ्री से कम बन रहा है यूआर कैटेगरी में तो आपको क्या करना चाहिए, सिक्सटी सेवन्थ पे यानी प्रीलिम्स से पहले फोकस करना चाहिए। और इसी के अकॉर्डिंग आपको क्या करना है, रिजर्व कैटेगरी का सोच लेना है, आपको प्रीवियस कट ऑफ से मैच कर लेना है, उसके अकॉर्डिंग आपको अंदाज़ा लग जाएगा कितना कट ऑफ इस बार जाने वाला है। मैं फिर बोल रहा हूँ, कट ऑफ में ज़्यादा डिफरेंस नहीं होने वाला है, कट ऑफ हंड्रेड के नीचे रह सकता है और नाइन्टी फाइव प्लस तो रहेगा ही रहेगा, ठीक है फ्रेंड्स। क्योंकि पेपर बहुत ज़्यादा टफ नहीं, जैसा कि बहुत ज़्यादा बोला जा रहा है टफ है, टफ है, बट टफ नहीं है फ्रेंड्स। पेपर का लेवल बिल्कुल वही है, क्वेश्चंस वहीं से आए जहाँ हमेशा आते हैं, ठीक है। बस डेटा बेस्ड कर दिया गया करंट अफेयर्स, बाकी सब तो और ईजी कर दिया गया पहले से। तो फ्रेंड्स मैं आपसे यही कहूँगा, अगर इतने के रेंज में आपका बनता है तो फिर आप मेंस का प्रिपरेशन करें, अदरवाइज़ आपका उससे नीचे है तो फिर आपको प्रीलिम्स के बारे में सोचना चाहिए, नेक्स्ट प्रीलिम्स के बारे में सोचना चाहिए। बट पेपर कैंसिल के पीछे ना पड़े, पेपर कैंसिल होने वाला नहीं है। आप लोग प्रयास करेंगे फिर सफलता नहीं मिलने वाला कैंसिल कराने में, क्योंकि ये आयोग है, आयोग हार नहीं मानने वाला है, आपको ही हार मानना पड़ेगा। तो फ्रेंड्स मैं आपसे यही कहूँगा, बेटर यही है कि आप अपने नेक्स्ट एग्जाम का प्रिपरेशन करें, अदरवाइज़ इसमें फंसे ही रह जाएंगे, ठीक है फ्रेंड्स। तो अभी के लिए बस इतना ही। थैंक यू, जय हिंद, जय भारत।